हलो फ्रेंग्स कैसे आप सब मैं अमिता मेरे यूट्यूब चैनल अमितास किचन कुछ मिठा कुछ रमकी में आपका स्वागत है जैसा फ्रेंग्स आप लगों को पता दिवाली चल्दी ही आने वाली है तो मैंने का कुछ ऐसी रेसिपी शेयर करूं जो उन दिनों आप बनाए करें तो इसी सीरीस में मैं आप के लिए लिए लेके आई हूँ वेजटेबल जेल फ्रेजी की रेसिपी क्योंकि अधिरा हमारे देन राथ हर ताइम अच्छा खाना बनता है तो इसी यह मने का चलिए ऐसी रेसिपी शेयर करते हो आपके साथ तो चलिए आप हम वेजटेबल बनाना शुरू करते हैं वेज़िटेबल जेल फ्रेजी बनाने के लिए सबसे पहले हम एक पैन लेंगे उसमें हम वान टेबल स्पून अरॉंड बटर डाल देंगे और साथ ने थोड़ा सा रौंड वान टी स्पून कर रहा हूं रिफाइन डाल देंगे इसलिए रिफाइन ड काटा हुआ है इस टाइप से इसको डाल के सौटे कर लेंगे जरा सा उसके बाद हम डाल देंगे इसमें अरॉंड वन कप क्यार्र या एक बड़ी क्यार्र काल लेंगे दस बारा बीन्स देखिए शेप आप कैसी काटना चाहते है इस अप टू यू आप जैसी भी चाटे लं यह डाल देंगे इसको अपने हाइफ फलेम पे पिस्टेड भ्राइय करेंगे है इस लंपना एक मिनित के लिए पहले में वजी को कर लिए हम देखिए लगबक एक मिनिट होने लगा है आई फ्लेम पे मैं कर रही हूं इनको स्टेट फ्राइए देखिए वेज़िटेबल्स इसमें हमने रखनी है क्रांची इनको गलाना बिल्कुल नहीं है क्योंकि इन वेज़िटेबल्स को थोड़ा सा टाइम लगता और वेज़िटे मटर अगर आप फ्रेश मटर यूज कर रहा तो आप कच्छे डाल सकते हैं पर यह मैं पाकेट वाले यूज कर रहे हैं तो मैंने इनको एक विसल देल वाली थी क्योंकि यह वाले मटर जल्दी गलते नहीं है आपने देखा होगा वेज़िटेबल्स जहल फ्रेजी खाई पैजिधी करते हैं इनको यह सब जो हम कर रहे है इसनटेट फ्रेंप्रियू ही अज़ा आप कर रहे हैं ओ gerçekten जिसल अधिक हैं प्रिंच हें अगर नहीं है तो केबल के आपसे कमसे भी काम चल जाएगा ऐसा नहीं है अगर पड़ी है तो आप दाल दीजे यह देखिए अब इंको अच्छे से हमने आप इस समय ज्यादा नहीं करना क्योंकि आपको पता है कि शेम्णा में इस सब्देर पर बहुत जल्बी होती है इसमें थोड़ा सा हम दालेंगे सॉल हमने करीब आप ती स्पूम दाला है इसमें और इसके बाद हम इसको अच्छे से कर लेंगे हाई फ्लेम पे 30 सेकिंड्स हम करेंगे और इसके बाद हम दाल देंगे इसमें यह देखिए एक टोमाटो है वीडियम साइज का इसको बस हमने ज्यादा नहीं करना बिलकुल 30 सेकिंड्स की मैंने आपको बोला था बस 30 सेकिंड्स को कर लेते हैं अब हम इंको एक किसी प्लेट या किसी भी बरतन में निकाल देते और बाकी की जल्फ्रेजी आगे की बनाना स्टार्ट करते हैं इसके लिए अब हम लेंगे अराउंड सबसे पहले एक टेबल स्पून आराउंड ओलेंगे इसके बाद इसके हम डालेंगे चार से पांच गार्लिक क्लोफ्स देखे मैंने इसको काटा हुआ है चोटा चोटा जिंजर जूलीन स्वेमे में और एक ग्रीन चिली देखिए और गार्लिक टोटली ओप्शनल है अगर आप गार्लिक नहीं खाते हैं तो कोई रिक्कत नहीं है आप गार्लिक अब वोएड कर सकते हैं कोई प्रॉब्लम नहीं है इसको बस अलका साहम टोटे कर लेंगे इसके बाद हमने डाना हैं इसको अच्छे से फ्राइब करना है इसको हमने गोल्डन ब्राउं करना है क्योंकि तभी इसकी सब अच्छी शकल आएंगी वेजेटेबल की अब हम इंको अच्छे से दो से तीन मिनट हमें आ रहा हैं आ रहा हम से लग जाएगा इसको फ्राइब करने में हैं दिक येदो मिनेट हो गये अभी भी हमारे प्याज जो हमें चाहिए ब्राउण कालर वोर्डन ब्राउं नहीं हैं अभी हम इसको हमें लगजाएगा एक से देर मिन अर ऑद खें मुप अभी हम चलिए इनको कर ले ते कॉछ ना रहे ही कत्च्छी को खीया ुप कर दो निदे द०ि र्खायों से निदी तो इस बिल्कुल आई रखाऊ से गया को तर्खेर आपर करें कर दो मंच जानिंगे तकननी मेफिक रखा शुक करोंगों अब तीखापन देख लीज़ेका अभी तो मैंने देखिए कश्मीरी लाद मिर्च डाली है क्योंकि ग्रीन चिली भी डाली थी इसके बाद एक टीज़्पून भरके सूखा धन्या डाल देगे सूखा धन्या बहुत अच्छा लगता है और अरॉंड वन फोर टीज़्पून डाल देंगे क्योंकि हमने कश्मीरी लाल मेज डाली उसमें तीखापन नहीं होता आपको पता है इसके बाद हमने डालना है अरॉंड फोर टीज़्पून ब्लाइक पेपर दालेंगे यह हमारा हो गया बचा है सॉल्ट वेजेटेबल में हम डाल चुके आपको पता है तो अ किसाप से आप देख लीजेगा में मसाले में मसाले प्याज में अच्छे से भून जाने चाहिए आप देख रहे होंगे उसके डालना है इसमें तो मीडियम साइज के शॉप् टोमाटो जाल देंगे यह सब हम मीडियम के लोदें पर करेंगे क्योंकि मसाले जब आप गुन रहे हों जब ब्रॉंड होजाये प्याज इसके बाद हमेशा मीडियम यह स्लोघ पर लिजिए तो एददम से भूने लगता लास्टेश पर होता है तो एददम से जल जाएगा आप धीडे ही रखे त अब हमने इसको इतना पकानए कि टामाटर इसमें गल जाय अच्छे से इसको अब हमें एक मिनट अच्छे से इसको टोटे कर लेते हैं तेमाटर अच्छे से गल गये आपको देख रहा होगा। इसके बाद हम इसमें डाल देंगे 2 टेबल स्पूर्ट टोमाटो केच्छाप इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इस समय पे इस टाइम पे हम थोड़ा सा डाल देंगे साथ में हरा धनिया जो फ्लेवर मसाले में भी आ जाये इसका इसको अच्छे से हमने 1 मिनिट फ्राइ कर लेते हैं यह सब आप हाइफ्लेम पे कर सकते हैं आप आस में खड़ें होंगे इसको हाइफ्लेम पे कर देंगे जरासा ओएल चूट जाए दिखिए परसाला बहुत अच्छे से भुन गया है अब इसके बाद दिखें यह जो वेज़िटेबल थी हम इसमें यह डाल देते बड़ा इसके बार ख्लो प्लें पर करके अज़ी से मिक्स कर लेंगे वेजिदेबल को इसमें मंसाले में ज्यादा पकाना नहीं है क्योंकि आपको पता है अल्रेडि हम वेजिदेबल स्टेक रख कर चुके हैं तो अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं, उपर नीचे करके, देखिए, वेजेटेबल मसाले में अच्छे से मिक्स हो गई है, अब इसके बाद हमने डालना है, हाफ टी स्पून गरम मसामा, इसमें डालेंगे, और थोड़ा सा उपर से और कुरियांडर डाल देंगे, और इसको एक बार अच्छे से फिर से मिक्स कर लेगी, और इस चीज़, और यह द्रेसे अगर आप, मैं आपको बता रही है, यह तोटी ऑप्षिनल है, जर्णर अच्छा लगता है, आप चाहें तो छोटा-चोटा कटा हुआ, पनीर भी थोड़ा सा आड़ कर सकते हैं, थो किसी भी चीज के साथ खाएं, मज़ा आजाएगा, तंदूरी रोटी के साथ खाएं, चलिए हमारी इसको तयार हो गई, हम इसको सर्फ कर देते हैं, देखिए मेरी वेजटेबल जल फ्रेज़ी बिल्कुल खाने के लिए तयार हो गईगे, इसको देखके आपका बनाने का मन कर रहा है न तो फिर फटा फट बना डालिए और मुझे बताईएगा जरूर कि आपकी कैसी बनी अगर अच्छी बनी तो अपने फ्रेंज और फामिली के साथ जरूर शेयर करेगा और आपको अगर मेरे वीडियो अच्छे लग रहे हैं तो मेरे बाकी वीडियो भी आप देख प्राइब के और साथ ट्राइब होसेली झापने प्रेंगााँ जापकी का सaturब देख भी प्री मेर शेयर की वीडियोगे जाल होसे वीडियोग पो अपलीक का सore